नमस्कार दोस्तों, देखिए इस वीडियो में बात करेंगे तीन और स्टॉक के बारे में जहां पे आज अच्छी तेज़ी बनते हुए देखने को मिल रही है। साथ ही कुछ इंपॉर्टेंट लेवल भी स्टॉक निकालने के यहाँ प्रयास करते हुए देखने को मिल रहे हैं। DCB bank, Bector foods, Zensar technologies, ये स्टॉक बहुत ही शानदार है। पिछले समय में काफ़ी चर्चा में रहा है और काफ़ी अच्छी खासी तेज़ी निचले स्तरों से दिखाई है। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो देखिए बात करें dcb bank की तो करीब साढ़े तीन से चार, साढ़े चार परसेंट तक की इंट्राडे में गेंस आज स्टॉक ने बनाते हुए देखने को मिला है। 111 का फिलहाल इसका सीएमपी करीब करीब चल रहा है। इसमें 120 से 125 के टारगेट इनिशिएटेड हैं। इसको आराम से होल्ड करिए। कोई नया लेना चाहे तब भी ले सकते हैं, लेकिन अवधि थोड़ा सा व्यू आपको लंबा रखना पड़ेगा। देखिए बात करें dcb bank के इंट्राडे के आज के चार्ट की जो अब तक क्रिएट हुआ है ग्यारह बजे हैं सुबह के, और स्टॉक अपनी ऊंचाइयों से हल्का सा नीचे आते हुए देखने को मिल रहा है। लगभग तीन परसेंट तक के गेंस अब भी स्टॉक ने बनाए हुए हैं। तो देखिए बात करें स्टॉक के डेली चार्ट की तो स्टॉक के पास 102 से लेके 105 की इस रेंज में जो है काफ़ी मजबूत सपोर्ट है। यहाँ पे स्टॉक जो है दो बार लगातार कंसोलिडेट भी किया है और सपोर्ट भी लिया है। नेक्स्ट हर्डल जो है आज का स्टॉक का हाई 113 से 113 हाफ का है, वो देख सकते हैं आप। उसके बाद स्टॉक का अल्टीमेट जो 115 के आसपास का एक हाई है जो कि स्टॉक ने जून में लगाया था, इस टारगेट के लिए नज़र रखें। ज़्यादा दूर यहाँ से नहीं है, केवल चार से पाँच रुपये ऊपर जो है इसका एक ब्रेकआउट का हर्डल है। यहाँ तक स्टॉक आपको पहुँचते हुए देखने को मिलेगा। ये अभी स्टॉक जिस प्राइस पर ट्रेड कर रहा है ये इसके लिए किसी समय सपोर्ट का काम करता था, इसलिए आज ये चूंकि स्टॉक नीचे से ऊपर जा रहा है इसलिए यही इसके लिए एक हर्डल बना हुआ है। 115 का लेवल निकालने के बाद 120 के लेवल यहाँ पे इजीली पाँच रुपये ऊपर के आते हुए देखने को मिलेंगे, जहाँ स्टॉक ने तीन बार जो है हर्डल को फेस किया था। तो ये टारगेट आपको 115 से 120 के आते हुए इसमें जल्दी देखने को मिल जाएंगे। तो देखिए अब बात करते हैं मिस्टर मिसेज bector foods की। साढ़े तीन से चार परसेंट की तेज़ी इंट्राडे में बनी है। अनलॉक थीम का ये कैंडिडेट है। वैसे भी सारे जो रेस्टोरेंट और ये खुलेंगे तो ये स्टॉक पे सीधे सीधे इम्पैक्ट आपको आते हुए देखने को मिलेगा। सेल्स इनकी बढ़ेगी, साथ ही साथ मुनाफा ग्रो करते हुए देखने को मिलेगा। तो देखिए बात करें इंट्राडे में अब तक के चार्ट की bector foods के, तो आज की करीब सवा तीन परसेंट तक की तेज़ी स्टॉक ने मेंटेन की हुई है। पिछले कुछ चार्ट की हिस्ट्री और इसकी देख लेते हैं। पाँच दिन में चार परसेंट चला है स्टॉक, एक महीने में कुछ खास काम नहीं किया, ढाई परसेंट ही चलते हुए देखने को मिला। और छः महीने में देखेंगे तो स्टॉक साढ़े तीन परसेंट नीचे देखने को मिल रहा है। ईयर टिल डेट पे देखेंगे तो साढ़े तेरह परसेंट नीचे है। एक साल में देखेंगे तो अपनी ऊंचाइयों से स्टॉक सत्ताईस परसेंट नीचे देखने को मिला है। तो देखिए डेली चार्ट की बात करें तो स्टॉक फिलहाल जहां पर ट्रेड कर रहा है उसी प्राइस के आसपास थ्री फोर थर्टी फोर के आसपास एक हर्डल है स्टॉक में, ये देख सकते हैं आप। ये लेवल जब स्टॉक निकालता है चार सौ चौंतीस से पैंतीस का, तो फिर नेक्स्ट टारगेट इसमें बनना चाहिए, वो आप देख सकते हैं डेली चार्ट के अकॉर्डिंग चार सौ पचास से ऊपर का बनेगा। तो चार सौ पचास तक के एक शॉर्ट टर्म में टारगेट के लिए यहाँ पे नज़र रख आप रख सकते हैं। ये टारगेट आपको जल्दी आते हुए देखने को मिलेंगे चार सौ पचास तक के।
उसके बाद देखिए अगला स्टॉक आईटी फ्लेवर का है। आईटी फ्लेवर लगातार पिछले कई दिनों से लगातार जो है फोकस में बने हुए विप्रो जैसे स्टॉक जो चलने में काफ़ी सुस्त हैं, सात सात परसेंट एक दिन भाग जाते हैं। तो ये सारे स्टॉक जो है धीरे धीरे फोकस में अगेन बनते हुए देखने को मिल रहे हैं। आईटी फ्लेवर चूँकि क्यू वन के नंबर्स आना स्टार्ट हो गए हैं तो आईटी कंपनी ऐसी है जो नंबर काफ़ी अच्छे ही पोस्ट करती है ऑलमोस्ट, क्योंकि लॉकडाउन और इन चीज़ों का आईटी कंपनीज पे कुछ खास इफेक्ट नहीं पड़ता, बल्कि इनकी सेल्स बढ़ जाती है लॉकडाउन में। आप ये चीज़ देखने को मिली है लास्ट कई महीनों के क्वार्टर्स में। देखिए पाँच परसेंट तक की गेंस आज स्टॉक ने इंट्राडे में बनाए हैं अब तक। अब बात करते हैं इसके डेली चार्ट की। यहाँ पे बाइकॉल इनिशिएटेड है और जिन लोगों ने ले रखा है वो आराम से होल्ड करिए और उनसे टारगेट अभी बनेंगे इसमें। तो देखिए बात करें इंट्राडे के चार्ट की तो करीब करीब सात परसेंट तक के गेंस स्टॉक ने अब बना लिए हैं। आगे देखने वाली बात रहेगी कि इसमें और कितनी तेज़ी बननी बाकी है आज के दिन में या आने वाले दिनों में। इसके लिए हम इसका डेली चार्ट अभी देख लेते हैं। तो देखिए बात करें zensartech की तो दो लेवल पे स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया है। एक तो लास्ट वीक का ही लेवल है 350 का, उसके अलावा ये लेवल देखिए आप, ये लेवल ये इंडिकेट करता है कि स्टॉक ने मार्च के महीने के हाई को तोड़ा है आज की डेट में। ये मार्च के महीने का 350 का एक हाई देख सकते हैं आप। उसके बाद स्टॉक लगातार ये पैटर्न जो देखिए आप, ये बहुत बड़ी गिरावट के बाद बहुत धीरे धीरे ऊपर की ओर बढ़ा है, कंसोलिडेट बहुत ज़्यादा किया है इसने। करीब करीब तीन से साढ़े तीन महीने की जो है ये कंसोलिडेशन किया है और राउंडिंग बॉटम पैटर्न क्रिएट किया है। ये स्टॉक के लिए काफ़ी अच्छा संकेत साबित होगा। 350 के ऊपर स्टॉक फिलहाल ट्रेड करते हुए देखने को मिल रहा है। इसके साथ ही स्टॉक आप देख सकते हैं 2018 के जुलाई में स्टॉक ने जो प्राइस फेस किया था 350 की हर्डल का, उसके बाद लगातार गिरावट आपको देखने को मिल रही है। उसके अब बाउंस बैक स्टॉक करना स्टार्ट कर चुका है और 350 के ऊपर ट्रेड कर रहा है। 350 इसके लिए एक मजबूत सपोर्ट है और तीन सौ बासठ भी स्टॉक पहुंच चुका है। इसके मिनिमम टारगेट आगे सीधे हम रखते हैं चार सौ रुपये के, जो कि स्टॉक वहाँ इवेंचुअली आपको जाते हुए देखने को मिल जाएगा। तो चलिए बात कर ली इस वीडियो में तीन स्टॉक के बारे में। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।